Dear Students, Myself, Rohit, Hartron Skill Center, Hansi आज हम इस वीडियो के अंदर सिखेंगे MS Word 2016 के Insight Tab में Hyperlink Insert करना तो Hyperlink क्या होता है? Hyperlink का मतलब होता है कि आप किनी दो फाइलों के बीच में Link Set कर पाएं यानि कि आप किसी एक document के अंदर work कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि हमने एक document open किया हुआ है अगर हम यहीं इसी document के अंदर से ही हमारे courses की detail चाहते हैं बट जिस file के अंदर हमारे courses की detail है वो file इससे अलग है यानि कि वो second file है तो हम चाहते हैं कि हम इसी file के अंदर से कोई ऐसा link source यूज़ करें ताकि हम इसी file से दूसरी file पर जा सकें तो उसके लिए हमें hyperlink यूज़ करना होता है तो हमें क्या करना है जहां भी हम उस second file का link insert करना चाहते हैं हमें वहाँ click करना है उसके बाद insert tab के अंदर आपको मिलता है hyperlink option create a link in your document for quick access to web pages and files यानि कि आप किसी भी web page को या फिर किसी भी second file को quick access कर पाएं उसके लिए हमें hyperlink add करना होता है जिसकी shortcut के control plus K आप keyboard से भी use कर सकते हैं तो हमें यहाँ click करना है हमें वो file search करनी है कि हम जिस file के साथ hyperlink करना चाहते है वो file हमारे किस location के अंदर है या किस name से है तो हमें यहाँ ढूना है course detail तो हमारे जो file है वो course detail के नाम से है हम इस file का hyperlink करना चाहते है हमारी existing file के अंदर तो हम okay करेंगे यहाँ से file को select करने के बाद आप okay कर देते हैं और okay के बाद आपके जो second file है उसका link यहाँ insert हो जाता है आपको extension भी दिखाई देती है कि जो file आपने insert की है उसके extension क्या है .bocx यहनिकी docs जब आप mouse pointer अपने link के ओपर ले कर जाते हैं तो आपको एक comment box दिखाई देता है control plus click to follow link अगर आप इस link को follow करना चाहते हैं तो आप control प्रेस करके रखिए और उसके साथ mouse से left click कीजिए तो हमें अपने mouse pointer को इस link पर ले कर जाना है control प्रेस करके रखना है और click कर देना है जिससे आप मारे course detail जान पाएंगे आपको यहाँ काफी सारे courses की detail दी गई है अगर आप इससे अलावा भी कोई inquiry चाहते हैं तो आप हमारे इस address पर visit कर सकते हैं या फिर हमारे इस mobile number पर आप call कर सकते हैं on duty time and in working days hope so hyperlink insert करना आप अच्छे से समझ गए होगे अगर आपको यह video अच्छी लगी है तो please इस video को like करें, share करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे channel को subscribe करें bell icon को press कीजिए ताकि ऐसी ही video को notification आपको मिल जाए thank you